Guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको अस्तर वाली कुर्ती के लिए एक बहुत ही ब्यूटीफुल neck design बना के बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो उसके लिए हमने ये आठ इंच चौड़ा और नौ इंच लंबा फ्यूजिंग पेपर लिया है। अब इसको हम डबल फोल्ड करेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद हम थ्री इंचेस नेक की चौड़ाई रखेंगे। थ्री इंचेस पर मार्क लगाने के बाद हम फाइव इंचेस इसकी डीप लेंथ लेंगे। तो ये फाइव इंच पर हमें इस तरह से मार्क लगाकर लाइन ड्रॉ कर देनी है और फिर इस तरह से एक बॉक्स बना देना है। बॉक्स बनाने के बाद एक इंच की गोलाई लेते हुए आपको इस तरह से नेक को गोलाई का शेप दे देना है। तो आपको इस तरह से नेक को गोलाई का शेप दे देना है और उसके बाद गोलाई का शेप देने के बाद इसी गोलाई से आपको एक एक इंच की दूरी पर एक और निशान लगाना है। तो इस तरह से आपको एक एक इंच पर निशान लगाकर लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो ये हमारा नेक ड्रॉ हो चुका है। अब हमें इसको इस तरह से काट लेना है। तो मैं इसको कट कर लूँगी। गाइस, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि आपको इसी तरह के नेक डिज़ाइंस के वीडियोस मिल सके। तो ये देखिए, मेरे नेक की कटिंग हो चुकी है। अब उसके बाद मैंने ये एक ग्रीन कलर का फैब्रिक लिया है जिसके ऊपर मैं प्रेस की हेल्प से इसको चिपका दूंगी। तो आपको इस तरह से प्रेस की हेल्प से चिपका कर कट कर लेना है और कट करने के बाद एक्स्ट्रा जो भी पीछे बचा है उसको आपको इस तरह से अंदर की तरफ सिल देना है। तो आपको इस तरह से अंदर की तरफ कपड़े को मोड़ते हुए सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए, मैंने इसको अंदर की तरफ मोड़ दिया है। अब ये जो नेक है इसके अंदर की साइड भी हम एक सिलाई लगाएंगे और आपको सिलाई लगाते वक्त जो धागा नीचे बाबिन में लेना है वो जिस कलर का हमारा फैब्रिक है उससे ऑपोजिट कोई भी दूसरा कलर लेना है ताकि वो पीछे की तरफ दिख सके। तो आपको इस तरह से अंदर की साइड भी एक सिलाई लगा लेनी है। तो ये मैंने अंदर भी सिलाई लगा ली है और देखिए ये धागा हमारा इस तरह से दिख रहा है। अब इसके ऊपर हम नेक के लिए डिज़ाइन बनाएंगे। सबसे पहले आपको इस पर एक सेंटर में कट लगा लेना है और सेंटर में कट लगाने के बाद अब इस तरह से मेरे पास एक लेस थी जिसको मैंने डिज़ाइन के लिए लिया है। आप कोई भी लेस अपने पास हो वो इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो इस लेस को मैं इस तरह से इस धागे पर प्रॉपरली स्टिच कर लूँगी। तो आपको इस तरह से लेस को लगा लेना है। उल्टा रखकर आपको लेस को इसके ऊपर लगाना है और लेस लगाते वक्त ध्यान रखना है कि लेस के बीच में झोल न आए। तो आपको इस तरह से इस पूरी लेस को इस नेक पर इस तरह से लगा लेना है। तो ये देखिए, मैंने लेस को इसके ऊपर इस तरह से अटैच कर लिया है और उसके बाद अब मैं इसको कुर्ती के ऊपर लगाऊंगी। तो उसके लिए ये मैंने कुर्ती का फ्रंट पार्ट लिया है और उस कुर्ती के फ्रंट पार्ट को सीधा इस तरह से मैं रखूँगी और जो हमने neck design तैयार किया है उसको उसके ऊपर इस तरह से उल्टा रख कर पहले सेंटर पॉइंट से सेंटर मिलाते हुए पहले एक बीच में इस तरह से सिलाई लगा लूँगी। इस तरह से पहले बीच में सिलाई लगा लेनी है ताकि ये हमारा जो डिज़ाइन है वो हिले ना। उसके बाद आपको बीच में सिलाई लगाने के बाद इस तरह से पूरे डिज़ाइन पर सिलाई इस तरह से लगा लेनी है। तो आपको इस तरह से दूसरे साइड भी इसी तरह बीच में झोल ना आए, ये ध्यान रखते हुए सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए, मैंने इस तरह से सिलाई लगा ली है और बीच के एक्स्ट्रा पार्ट को मैं कट कर लूँगी। और कट करते टाइम भी आपको ध्यान रखना है कि जो आपने सिलाई दी है उसका धागा साथ में न कट हो। तो आपको इस तरह से कट कर लेना है और अब हम इसको कट करने के बाद पलट लेंगे। जो हमने लेस लगाई है उसको हमें साथ में नहीं पलटना है और खाली हमें नेक के उस पेज को इस तरह से पलट देना है। पलटने के बाद हमें इस तरह से नेक के किनारे पर एक सिलाई लगा लेनी है। लेस को हमें ऊपर की तरफ ही रखना है और खाली नेक को को हमें उल्टे साइड पलट देना है। तो आपको इस तरह से नेक के ऊपर एक सिलाई लगा लेनी है।
तो मैं इस तरह से इसके ऊपर एक सिलाई लगा लूँगी। तो ये देखिए मेरी सिलाई लग चुकी है और सिलाई लगने के बाद ये मेरा neck design बनकर बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा बनकर रेडी हुआ है। आप भी इस तरह से लेस का यूज़ करके बहुत ब्यूटीफुल neck design बना सकते हैं। और ये है मेरी कुर्ती का फाइनल लुक। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।